नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। यूबीटी यानी उद्धव ठाकरे के ग्रुप के नेता संजय राउत जो राज्यसभा सांसद हैं, उन्होंने Priyanka Gandhi और पीएम मोदी के बीच के टक्कर को लेकर एक बयान दे दिया है। देखिए, अभी-अभी बीते दिन रविवार का दिन था, रविवार को एक संबोधन में संजय राउत ने कह दिया कि मुझे ऐसा लगता है कि अगर बनारस से, जिसको वाराणसी कहा जाता है, अगर वाराणसी से Priyanka Gandhi पीएम मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ती हैं तो पीएम मोदी को वो हरा देंगी। वाराणसी में Priyanka Gandhi को लोग चाहते हैं, Congress को पसंद कर रहे हैं, इस बार बदलाव होगा। देखिए, संजय राउत दर्शकों यही नहीं ठहर रहे, उन्होंने रायबरेली सीट की बात भी कर दी, अमेठी की भी। अमेठी में भी केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने शिकस्त दी थी राहुल गांधी को और अभी-अभी सांसदी लौटी है। तो देखिए, यहाँ पर Priyanka Gandhi क्या वाकई पीएम मोदी की तुलना में चुनाव लड़े तो वो जीत जाएंगी? मैं चाहूंगी आप सब बताइए। चलिए, थोड़ी बात मैं आपको वाराणसी की करूंगी क्योंकि वहां खुद मेरा घर है और एक पर्सनल ओपिनियन मैं दूं तो जब मैं वहां पहले जाती थी तो मैंने देखा कि वहां उतना विकास नहीं था। बनारस में जब से पीएम मोदी का डंका बजा है, दर्शकों ये बात मानने योग्य है कि बनारस बदल गया, वाराणसी में पूरा बदलाव हो चुका। और वाराणसी की गलियों को जिस तरीके से साफ किया गया, घाटों को सजाया गया, ये सब पीएम मोदी का चमत्कार है। और देखिए, चमत्कार में इसलिए वाराणसी एक ऐसा शहर है जहां पर अगर कह ले तो हिंदू देवी देवताओं का वास है। कंकर कंकर में शंकर ये कहा जाता है वाराणसी के लिए। और जिस तरीके से काशी विश्वनाथ को चमकाया गया, एक भव्य तरीके से तैयार किया गया, और अब देखिए विदेशों से भी काशी विश्वनाथ बाबा के दर्शन करने के लिए लोग आते हैं। तो देखिए, ये मेरे आंखों के सामने हुआ है और मैंने भी ये महसूस किया है कि जिस तरीके से वाराणसी की काया पलट हुई है, क्योंकि वहां पर देखिए विदेशी पर्यटक भी आते थे और हर दृष्टिकोण से वाराणसी एक अलग सा शहर अब चमकता दिखाई देता है। और इतना ही नहीं, वहां पर देखिए पूजा पाठ पहले करने की विधि विधान भी जिस तरीके से थे, वहां गलियों में भीड़ दिखाई देती थी, इसके साथ कोई ट्रैफिक रूल्स नहीं थे। आप बात करें तो सड़कों पर गायों का एक रैन बसेरा रहता था। और देखिए, ये सब कोई नियम कानून वाराणसी में पहले नहीं था। और जिस तरीके से वहां पर शंकर जी कह लीजिए, भगवान शंकर का वास है कहते हैं, और वहां पर करोड़ों देवी देवता विराजमान है। वाराणसी इतने शुद्ध जगह है, इतना शुद्ध शहर है। तो देखिए, इसके वजह से पीएम मोदी के मन में ये ख्याल आया कि क्यों ना इस शहर की काया पलट करें। और देखिए, आप एयरपोर्ट्स की भी बात करें, तमाम जिस तरीके से वहां पर विकास के कार्य हुए हैं, पर्यटकों को आकर्षण करने के लिए नए-नए नियमों में बदलाव किए गए हैं। तो देखिए, हर तरीके से वाराणसी का डंका बजता है। तो क्या ऐसे में संभव है कि पीएम मोदी के साथ अगर तगड़ी फाइट हो Priyanka Gandhi की, तो Priyanka Gandhi हरी झंडी दिखाती हुई नजर आएंगी? तो क्या ये संभव है कि पीएम मोदी के सामने Priyanka Gandhi इस बार के lok sabha चुनाव में बड़ी साबित होंगी। देखिए, संजय राउत ने यही कहा है और मैंने आपको यही बताया और पर्सनल ओपिनियन बता दिया कि किस तरीके से वाराणसी की काया पलट पीएम मोदी ने कर दी है। आगे मैं आपको बता दूं कि अब संजय राउत के बयान को एक चुनावी नजरिए से देखा ही जा रहा है। lok sabha चुनाव होने वाले हैं और देखिए केवल पांच महीने शेष हैं, यहां पर विधानसभा चुनाव भी सर पर है। अब ऐसे में विधानसभा चुनाव और lok sabha चुनाव के बीच ऐसी बयानबाजी नेताओं के आने आम बात है। उन्होंने कहा कि 2024 में पूरा देश जो है वो राहुल गांधी के साथ खड़ा होगा और प्रधानमंत्री के सामने Priyanka Gandhi जीत जाएंगी। Priyanka Gandhi एक कुशल नेता हैं, ये कहा है संजय राउत ने, यूबीटी ग्रुप के नेता हैं। ये कहा है कि संजय राउत ने कि सांसद बनने के योग्य हैं Priyanka Gandhi और lok sabha में वो जाने के योग्य हैं। ऐसे में Priyanka Gandhi बहुत कुशल नेता है। मैं तो मुझे ऐसा लगता है कि इस बार चुनाव अगर वो लड़ेंगी तो वो जीत जाएंगी। अब देखिए यहां पर मैं आपको बता देती हूं, रॉबर्ट वाड्रा ने भी ये बात कह दी है। उनके जो पति हैं Priyanka Gandhi के, रॉबर्ट वाड्रा, उन्होंने भी ये बयान दिया है कि संसद में जाने के लिए Priyanka Gandhi के अंदर सभी खूबियां हैं। वाड्रा ने कहा कि Priyanka Gandhi को निश्चित ही lok sabha में होना चाहिए और वे संसद में बढ़िया काम करेंगी, उनके पास lok sabha में होने की योग्यता है। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर Priyanka Gandhi संसद में आती हैं चुनकर तो उन्हें बहुत खुशी होगी। जाहिर सी बात है उनके वो पति हैं, तो अगर उनकी पत्नी संसद में जाती है, सांसद बन जाती है, तो इससे ज्यादा खुशी एक पति को ही होगी। तो उन्होंने यह भी कहा कि कहीं ना कहीं इस बार बढ़िया भूमिका निभाती नजर आएंगी Priyanka Gandhi और लोग उन्हें पसंद कर रहे हैं। अब मैं आपको बता दूं, संजय राउत के बयान पर acharya pramod krishnam, जो अभी Congress पर ही कई सवाल उठा चुके हैं, Congress नेता हैं acharya pramod krishnam, और देखिए कई कई बयानों पर Congress से भी लड़ जाते हैं, अपनी पार्टी के लिए भी बगावती सुर छोड़ देते हैं। शिवसेना ग्रुप के जो नेता है संजय राउत, उनके ऊपर तंज कसते हुए कहा कि क्यों ना आप उद्धव ठाकरे को ही चुनाव लड़ा दें, मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो चुनाव लड़ेंगे तो जीत जाएंगे। तो देखिए पूरा पीएम मोदी के ऊपर ये जो तंज कसा संजय राउत ने, इस पर ही जवाब दे दिया Congress के नेता acharya pramod krishnam ने। और देखिए अभी सुर्खियां छाई हुई थी, acharya pramod krishnam जिस तरीके से Congress पार्टी के ऊपर हावी हो रहे थे, कई ऐसे फैसलों को गलत बताया और देखिए कई ऐसे बयानों को भी दरकिनार किया। तो यह दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं acharya pramod krishnam मजबूरी में फंसे हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। अब आ जाते हैं थोड़ी सी बात अब Priyanka Gandhi की मैं इसलिए करूंगी क्योंकि Priyanka Gandhi को पीएम मोदी के बराबर योग्य बताया जा रहा है। अब मैं आपको बता देती हूं जो योग्यता संजय राउत बता रहे हैं, Madhya Pradesh में 48 जिलों में उनके ऊपर एफआईआर दर्ज की गई है। क्यों की गई भैया, तो सुनिए जरा। Priyanka Gandhi नहीं, Congress नेता kamal nath और जयराम रमेश, इनके साथ साथ कई नेताओं पर एफआईआर दर्ज की गई है। क्यों? क्योंकि इन्होंने Madhya Pradesh में कमीशन खोरी का झूठा आरोप BJP सरकार पर लगाया है। कहा कि यहाँ पर जिस तरीके से लोग बता रहे हैं, व्यापारी बता रहे हैं, ठेकेदार बता रहे हैं कि 50% कमीशन देना पड़ता है, ये कहा है। देखिए यहाँ पर कहा गया है Priyanka Gandhi ने ये झूठा बेबुनियाद आरोप BJP पर लगाया है और कमीशन खोरी की जो बात कह दी है इसकी वजह से Priyanka Gandhi के खिलाफ देखिए बता रहे हैं आपको 48 जिलों में Madhya Pradesh में एफआईआर दर्ज की गई है। और वहीं Congress भी इसके विरोध में उतरी है कि आपने हमारे ऊपर, हमारे नेताओं के ऊपर एफआईआर क्यों की। तो Madhya Pradesh के, Madhya Pradesh में आपको बता दें कि Madhya Pradesh के लगभग हर जिलों में Congress ने विरोध यात्रा निकाली, विरोध प्रदर्शन किया। और यहां पर कहा जा रहा है कि Priyanka Gandhi Vadra, kamal nath और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव और जयराम रमेश के ऊपर ये एफआईआर था। देखिए इनके सोशल मीडिया के हैंडलर्स पर भी एफआईआर दर्ज है। जिस तरीके से इन्होंने पोस्टर चिपकाए, एक गलत एडवर्टीजमेंट चलाया BJP के खिलाफ और कहा कि 50% कमीशन दिया जाता है। तो देखिए इसी बात पर बावन जिलों में Congress पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और कहा कि कई जिलों में हमने विरोध प्रदर्शन किया और लगातार हम ये जंग जारी रखेंगे। ऐसा लग रहा है कि Madhya Pradesh में क्राइम ब्रांच ही BJP नेताओं को बढ़ावा दे रही है। और दर्शकों एक बात मैं आपको और बता दूं, पुलिस प्रशासन पर भी उंगली उठाने का काम Congress के नेताओं ने कहा है। Congress ने कहा है कि चार महीने में वर्दी उतर जाएगी। जाहिर सी बात है चुनाव होने वाले हैं, Madhya Pradesh में चुनाव होने वाले हैं आने वाले समय में। और देखिए चुनाव के मद्देनजर ही इन्होंने ये बयान दिया है कि चार महीने में पुलिस की वर्दी भी उतर जाएगी और ये पुलिस वाले हमारे ऊपर ही एफआईआर करते हैं। मैं आपको बता दूं कि BJP ने भी कार्रवाई की चेतावनी दे दी है और Priyanka Gandhi ने कहा था कि ठेकेदार के एक संघ ने हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखकर शिकायत की है कि 50% कमीशन देने के बाद ही पेमेंट होती है। और इन्होंने अपने एक्स पोस्ट पर लिखा था, जो पहले Twitter के नाम से हम जानते थे, कि कर्नाटक की भ्रष्ट BJP सरकार 40% कमीशन वसूलती थी। Madhya Pradesh में BJP अपने ही भ्रष्टाचार के रिकॉर्ड को तोड़कर आगे निकल गई है और कर्नाटक की जनता ने 40% कमीशन वाली सरकार को हटा दिया। Madhya Pradesh की जनता भी 50% कमीशन की सरकार को हटा देगी। ये पूरी बातें थी। पहले तो संजय राउत का बयान, उसके बाद Priyanka Gandhi पर एफआईआर, इसके साथ साथ Congress नेताओं का प्रदर्शन, BJP का कार्रवाई कराने की चेतावनी। तो देखिए ये पूरा सम्मिलित ये खबर थी। और आपकी अभी जो भी राय इस खबर में, संजय राउत ने जो कह दिया वाराणसी की सीट पर Priyanka Gandhi जीतेंगी अगर पीएम मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ लिया तो, जो भी आपकी राय जरूर रखें। बहुत शुक्रिया।